ये मेरा बेटा Aman Sharma, मैं कृष्णा अवतार शर्मा इसका पिता हूँ। मैं मेरे बेटे को दो ढाई महीने बुखार हुआ, दो साल में कई डॉक्टरों को दिखाया, इसके रिलीफ नहीं हुआ। फिर हमने इसको जयपुर लाए, बोन मैरो करवाई, इसकी रिपोर्ट वहाँ से महावीर हॉस्पिटल भेजी, ये पॉजिटिव निकला। हम घबरा गए, जब हमारे पैरों के से ज़मीन खिसक गई, ऐसे हुआ। जब पर परिचित ने हमको यहाँ अपेक्स में Dr. Ashish Verma जी के बारे में बताया तो हम इनसे मिले, इनको दिखाया। इन्होंने हमें पूरा आश्वासन दिया कि आपका बच्चा बिल्कुल सही हो जाएगा और इसमें सौ में से नब्बे पेशेंट सही हो जाते हैं।
नमस्कार, मेरा नाम Dr. Ashish Verma है और मैं रक्त रोग विशेषज्ञ हूँ। Apex Hospitals मालवीय नगर में कार्यरत हूँ। सो, ये पेशेंट Aman Sharma हमारे पास लास्ट ईयर आया था। जब ये पहली बार आया था हमारे पास, दौसा से ये पेशेंट है, तो काफ़ी सिक था, इसको बार बार बुखार आ रहा था, वीकनेस काफ़ी थी इसको। तो इनिशियल इवेल्युएशन में इसके जो ब्लड इन्वेस्टिगेशन हमने भेजे थे उसमें हीमोग्लोबिन काफ़ी कम था, प्लेटलेट भी कम थी और डब्ल्यूबीसी काफ़ी बढ़े हुए थे। तो इसकी आगे की जांच करवाई थी, उसमें हमें पता चला था कि इसको तेज़ी से बढ़ने वाला ब्लड कैंसर है जिसका नाम एक्यूट lymphoblastic leukemia है। ये तेज़ी से बढ़ने वाला ब्लड कैंसर होता है और पूरी बॉडी में फैला हुआ होता है। तो स्टार्टिंग में इसको हमने सिक्स मंथ का एक इंटेंसिव ट्रीटमेंट chemotherapy प्रोटोकॉल होता है जिसको बी एफ एम प्रोटोकॉल बोला जाता है। तो उस दौरान इसको हफ्ते में या महीने में दो या तीन बार एडमिशन होना होता है। तो इसने छः महीने का ट्रीटमेंट पूरा ले लिया है। छः महीने के बाद हम लोगों ने इसकी दोबारा से जांच करी थी, जो बिल्कुल अब कैंसर मुक्त है। उस जो जांच में एक एम आर डी टेस्ट होता है जो कि नेगेटिव आया है। अब ये मेंटेनेंस फेज़ पे चल रहा है। मेंटेनेंस में महीने महीने ये आता है और इंजेक्शन लगवाता है डे केयर में, और खाने की कुछ दवाइयाँ होती है जो घर पे कंटिन्यू खाता है। तो ये मेंटेनेंस फेज़ दो साल का रहता है। दो साल के बाद इसका ट्रीटमेंट भी ख़त्म हो जाएगा और पेशेंट ऑलरेडी कैंसर मुक्त हो चुका है। तो इसके लिए बस यही ब्लेसिंग्स हैं, आगे अच्छा करे कैरियर में और नाम रोशन करे पापा मम्मी का। Thank you.
और जैसे ही बुला रहे हैं ना वैसे ही हम आ रहे हैं और वैसे ही दवा ले रहे हैं। तो अब मेरा बच्चा बिल्कुल सही है ज़्यादातर नब्बे परसेंट, और हम दवा लेते रहेंगे। और Apex Hospitals के सारे स्टाफ ने हमको पूरा सहयोग दिया। सबका बहुत बहुत धन्यवाद।